आज आपके लाए है एक बहुती बरिया गैजेट जो होगा सेंसर के मादन से हम लोग डिस्प्ले पे कोई भी चीज हम लोग डाल सकते हैं जैसे कि सैंसर होगा जोकि यहाँ पे मैंने फोटो टांजिस्टर लगया है तो पिछले एक वीडियो मेंने बताया था उस पर मैंने बनाया था LDR के मदद से किस परकर से हम लोग कोई भी picture ड्रोग कर सकते अपने हाथों को या फिर कुछ भी हम लोग डालके तो इसी वीडियो में हम लोग बात करेंगे किस परकर से photo transistor को हम लोग यूज करके आसानी से एक अलग से डिस्प्लेई पर हम लोग वो ही जो फोटो टांजिस्टर के सामने आएगा वो ही डिस्प्लेई पर शोग करेगा इस तरह एक प्रोजेक्ट बनाएंगे तो चलिए किस परकर से इसको बनाते हैं वो आज हम लोग देते हैं इसी वीडियो में कि दिस विडियो स्फंसर पाइ LTM.com यहां पे आप लोग आसानी से स्केमिक बना सकते हैं प्सीवी डिजैन कर सकते हैं किसी भी प्रकार के गर्बर फाइल ये सब कुछ आसाने से क्रेट कर सकते हैं इस सफ्टेयर पे इस सफ्टेयर के ट्रायल के लिए नीचे देवावा लिंक पर क्लिक करें तो अभी जा अपने प्रोजेक्ट देखा है इसको बनाने से पहले हम तो इसके लिए ये जो कि हमने जो अटीविव लाइट लाइट लगया है यह बंद हुआ है तो रेड ग्रीन ब्लू के लिए अलग-अलग फोटो टांजिस्टर में फिट किया है तो जिस पर मैंने यहां पर मतलब डार्क होगा जो तांजिस्टर जो बी निए वे अब को देखा रहा हूं ध्य बाट करूंगा तो यह कर रहे हैं देखा थे फिर से मतलब यह एक हो इसको दींस से तो इसको दब पर टैंब तो तो इस तरह यह काम करते हैं तो मैंने अलग-अलग जो की फोटो टांडिस्टर को अलग-अलग LED पर मैंने कर दिया है करने के बाद यह एक्षुले में काम करता है तो यह जो प्रोजेक्ट आप देख रहे हैं यह बहुत ही अच्छे से काम करता है तो इसी टेक्नोलोजी को हम आज का प्रोजेक्ट अम लोग बनाएंगे तो चलिए बनाते यह प्रोजेक्ट तो अब अब लोग देख सेखे हैं यहां पर फोटो टांडिस्टर को हमने बहुत सारे लगया है तो इसको सीरियल और वर्टिकल इस तरह मिला के लगना होगा और इसको हमने रेजिस्टन्स लगया है पीछे की तरफ जो कि 330 लगा सकते या फिर 220 ओम्स लगा सकते तो इसको लगने के बाद आउट्पूट पर हम लोग ले लेंगे आउट्पूट हम जो कि आडिनो पर लेंगे तो आडिनो का बहुत सार इफ्पीन की ज़रूत होगा इसके लिए मैंने यूज किया है जो आडिनो का मेगा आडिनो है उसको हमने यूज किया है तो इसको यूज करके हम लोग आसानी से इसको बना सकते है तो अभी हम लोग डिस्प्ले को के दिख्टे के दिख्टे तो आप लोग देख सकते हैं डिस्प्ले को मैंने कम्लेक्ट कर दिया है तो डिस्प्ले पर हम लें जो कि आपके यहां पर बहुत सब्सक्राइब इस पर कारेंट जादा लगेगा इसलिए हम लोग अलग से ट्रंस्टर लगाना परेगा और ट्रंस्टर की जो बेस है बेस से आउट्पुट ले लिया सब्सक्राइब तो आप अलगे और उसी के मदद से अलगे अलुग आसानी से यह प्रजेक्ट बान सकते तो अब लोग देख सकते हैं यहां पर साकित को मैंने फीट कर दिया है तो यह रहा जो कि आटिनो मेगा तो मेंगा क्यों लगा है ताकि वायर जादा हम लोग लगा सके तो इस पर मैं मैंने कुछ LED लगा दिया निए तो LED को मैंने टान्स लिज प्रफिन से इसको BoLTis W forget क्या है ठीए और टान्सिटर की 되지 को मैंने जो कि मेका पर लगा दिया है और मिगा से से जो कि स्पर से जो ऍटाय थे मेका पर वहाई तो टो से शर्क सामने जब यंग्यू लाइंगे लेकिन सेंसर के सामने कोई हाई लाइट ग्लो करना परेगा तो लाइट को मैंने लगा दिया है एक इसको लाइट को एक जागा पर कर दिया है पहले इसको on करते हैं, on करने के बाद ये led glow करेगा, तो देखिये on करने के बाद ये led glow ग्लोगा गाँ तो अभी हम लोग जब भी इसको जलाएंगे तो led बंद हो जाएगा, तो LED जब भी light को glow करेगा LED बंद हो जाएगा देखिएगा तो देखा आपने जब भी light on हुआ है LED बंद हो गया है क्योंकि इस पर light गिरा है तो जब भी इसके सामने कुछ लाएंगे तो यह जहां पर dark हुआ है वहां का LED ग्लो करने लगा देखा आपने तो इस तरह यह काम करत है तो देखा आपने किस पकड़ से आसानी से हम लोग एक फोटो टंपिशर को यूज़ करके डिस्पले पे अलग से पैटर्न हम लोग बना सकते हैं अगर वीडियो का चला का तो लाग ज़रू के जगा और अपने दोस्तों ज़रू शेर के जगा आज के लिए थे थैंकियो अबस्तों बाइ